Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं एक थोड़े से नए टॉपिक के बारे में और यहाँ पर हम देखेंगे कि VITRIOLAGE क्या होता है। ये एक ऐसा टर्म है जो आपके एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है और इस टॉपिक में हम बहुत सारे ऐसे सेक्शंस के बारे में बात करेंगे, कुछ ऐसे लॉ हैं जो आपके नेट के एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसमें एक नहीं, दो नहीं, इसमें हम बहुत सारे सेक्शंस को डिस्कस करेंगे और साथ में VITRIOLAGE क्या होता है, ये टर्म कहाँ से आया है, ये सारी चीज़ों के बारे में पूरा डिटेल में आज हम जानने वाले हैं। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं जो VITRIOLAGE होता है ये क्या होता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सो, VITRIOLAGE को हम एक तरह से acid attack, acid throwing, vitriol attack या फिर VITRIOLAGE, ये सारे एक ही चीज़ के नाम होते हैं, एक ही चीज़ का ये मतलब है। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि एसिड अटैक तो वही चीज़ है जो कि VITRIOLAGE कहलाती है। सो ये एक तरह का बहुत ही वायोलेंट असॉल्ट का केसेस इसमें रहते हैं और इसमें क्या रहता है, it involves an intentional act of violence in which any corrosive is thrown onto the face and body of a person with the intention to disfigure, maim or torture or kill। ठीक है, मेम का मतलब होता है यहाँ पर म्यूटिलेशन, जो बॉडी का म्यूटिलेशन होने लगता है, जो टिश्यूज़ का म्यूटिलेशन हो जाता है उसको हम मेम भी कहते हैं। ठीक है, सो यहाँ पर बेसिकली इंटेंशनल एक्ट होता है VITRIOLAGE का, एक तरह से जानबूझकर कोई करता है किसी के ऊपर कोरोसिव सब्सटेंसेस, कोरोसिव पॉइजन्स को किसी दूसरे इंडिविजुअल के ऊपर फेंकना, वो एक तरह से आपका VITRIOLAGE का एक्ट कहलाता है। और यहाँ पे ये इंटेंशनल होता है, कई बार ये अनइंटेंशनल भी होता है, पर जनरल केसेस में ये आपका इंटेंशनल ही होता है, ये ऐसा कुछ जानबूझकर किया जाता है। और यहाँ पर बेसिकली ये मोटिव रहता है कि जो भी इंडिविजुअल है उससे किसी किसी भी तरह की दुश्मनी अपनी पूरी करना, तो वहाँ पर जैसे कि उसकी जो दूसरे इंडिविजुअल की बॉडी है, उसका फेस है, तो उसको डिसफिगर करना, उसको किल करना, उसको टॉर्चर करना, ये सारे कुछ मोटिव्स होते हैं ये इस तरह का क्राइम करने का। ठीक है, यहाँ पर बेसिकली अगर हम बात करें कि VITRIOLAGE टर्म कहाँ से आया है, तो एसिड अटैक के केसेस में जनरली सल्फ्यूरिक एसिड को देखा जाता है। ठीक है, और सल्फ्यूरिक एसिड का दूसरा नाम होता है ऑयल ऑफ विट्रियोल। तो यहाँ पर जो सल्फ्यूरिक एसिड होता है इसका दूसरा नाम होता है ऑयल ऑफ विट्रियोल, तो इसी वजह से इसका नाम पड़ा VITRIOLAGE. ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ सल्फ्यूरिक एसिड को ही आप यूज़ कर करा जाता है, इसके अलावा बहुत सारे कोरोसिव सब्सटेंसेस होते हैं जिनको यूज़ करा जाता है और जनरल केसेस में आपका sulphuric acid, nitric acid and H C L को देखा जाता है। ठीक है, यहाँ पर जनरली अगर हम जनरली बात करें तो फीमेल्स ज़्यादा प्रोन होती हैं इन VITRIOLAGE एक्ट के और मेल भी मेल जो होते हैं उनके साथ भी इस तरह के अटैक्स होते रहते हैं। और मेल के साथ में जो इस तरह के अटैक्स होते हैं वो जनरली लैंड डिस्प्यूट्स के केसेस की वजह से होते हैं, ठीक है। तो ये आपका कुछ था बेसिक सी पॉइंट्स VITRIOLAGE से रिलेटेड। और अभी हम आगे मूव करते हैं, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं बेसिकली ये जो एक्ट होता है, ये जो क्राइम होता है, इसको करने के पीछे क्या क्या रीजंस हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका फैमिली डिस्प्यूट हो सकता है, कोई भी डोमेस्टिक वायलेंस या फिर रिलेशनशिप कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं, refusal of incident indecent proposals या फिर अनएक्सेप्टेबल प्रोपोजिशंस, लैंड और money disputes, business conflicts, vengefulness and status jealousy, suspicion of infidelity, theft और robbery, mistaken identity, accidental और collateral, nemesis, perpetrators inflicts self injury. Nemesis का मतलब हम बात करें तो यहाँ पर रहता है कि जो इंडिविजुअल जो भी है तो उसके मन में ये रहता है कि जो मैं कह रहा हूँ बस वही होना चाहिए, और उसके अगेंस्ट अगर कोई जाता है तो वहाँ पर इस तरह के केसेस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर नेमेसिस में जनरली परपेट्रेटर जो होता है वो इन्फ्लिक्ट करता है सेल्फ इंजरी, अपने आप को ही इंजरी कॉज करता है। नेक्स्ट है यहाँ पर sex crimes, rape and sodomy leading to victims death in worst cases, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर है refuse to sex determination test, dowry menace, मतलब जो आपकी डावरी वाले केसेस होते हैं वहाँ पर तो ऐसा बहुत ही जनरली देखा जाता है। तो ये सारे कुछ आपके रीजंस हो सकते हैं VITRIOLAGE के पीछे। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं क्या इसके इफेक्ट होते हैं, किस तरह से आप इनको आइडेंटिफाई करेंगे कि ये आपका VITRIOLAGE का केस है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर आपको discolouration and staining of ink, मतलब जो आपकी क्लॉथ्स होते हैं, जो आपकी बॉडी सरफेस होती है, तो वहाँ पर आपको डिस्कलरेशन देखने को मिलता है, पैचेस देखने को मिलते हैं, बहुत ही ब्रूटली बर्न बॉडी आपको देखने को मिलती है, ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके अलावा अगर सल्फ्यूरिक एसिड को थ्रो किया गया है तो उस केसेस में जो क्लॉथ्स होंगे वो ब्राउन और ब्लैक कलर के अपीयर होंगे, और अगर नाइट्रिक एसिड को थ्रो किया गया है तो यहाँ पर जो क्लॉथ्स होंगे वो येलो कलर के अपीयर हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि जो क्लॉथ्स होते हैं उनके कलर में डिस्कलरेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। Then trickle marks भी यहाँ पर अपीयर होते हैं। ट्रिकल मार्क्स क्या होता है मैंने आपको बताया था इससे पहले भी। सो ट्रिकल मार्क्स का मतलब होता है जैसे कि कोई भी कोरोसिव सब्सटेंस जब आपकी बॉडी सरफेस को कॉन्टैक्ट में आता है तो उस कंडीशन में जो आपके टिश्यूज़ होते हैं वो कम्प्लीटली डैमेज होने लगते हैं, उनमें लिक्विफिकेशन होता है। तो जो आपके टिश्यूज़ होते हैं उनकी जो उस जो टिश्यूज़ जो आपकी सेल से बनते हैं, छोटी छोटी सी सेल्स के कॉम्बिनेशन से आपके टिश्यूज़ बनते हैं, तो वो सेल्स की डेथ होने लगती है, जिसको हमने बोला था वो नेक्रोसिस कहलाता है, ठीक है। तो जो आपके टिश्यूज़ में सेल्स की डेथ होने लगती है तो उसकी वजह से जब डेथ होगा तो सेल में लिक्विफिकेशन होने लगता है। तो इस तरह से टिश्यूज़ में आपका लिक्विफिकेशन होने लगता है और वो जो लिक्विफाइड मटेरियल होता है वो आपका ड्रॉप ड्रॉप करते हुए आपकी बॉडी सरफेस तक नीचे तक आता है, ठीक है। उसका पूरा कंप्लीट आपको फ्लो देखने को मिलता है। तो ये चीज़ आपकी ट्रिकल मार्क्स होती है और इसको ऑलरेडी हमने कोरोसिव सब्सटेंस जब कोरोसिव पॉइजन्स पढ़े थे तो वहाँ पर पूरा डिटेल में हमने पढ़ा था।
और ये जो VITRIOLAGE में जितने भी तरह के आपके पॉइजन्स होते हैं, जनरली यहाँ पर आपके सारे के सारे कोरोसिव पॉइजन्स ही होते हैं, ठीक है, क्योंकि कोरोसिव पॉइजन्स में आपके स्ट्रॉन्ग एसिड्स आते हैं, सारे के सारे स्ट्रॉन्ग एसिड्स आते हैं और VITRIOLAGE के लिए, एसिड अटैक के लिए सारे आपके स्ट्रॉन्ग एसिड्स का ही जनरली यूज़ किया जाता है, ठीक है, ये हो गया। उसके अलावा केमिकल सब्सटेंसेस आपको देखने को मिलेंगे स्टेन में, जहाँ पर भी आपके डैमेज होगा बॉडी पर तो वहाँ पर आपको केमिकल सब्सटेंसेस देखने को मिलेंगे। क्लॉथ जो रहते हैं आपके तो वहाँ पर आपको केमिकल सब्सटेंस देखने को मिलते हैं। उसके अलावा यहाँ पर किसी भी तरह का वेसिकेशन नहीं होता है। वेसिकेशन का मतलब जो ब्लिस्टर्स बनने लगते हैं, ब्लिस्टर्स जो आपने डेथ इन्वेस्टिगेशन में जब पढ़ा होगा तो वहाँ पर एक टाइम आता है बॉडी में जब डिग्रेडेशन हो रहा होता है तो उसमें कई बार आपके ब्लिस्टर्स बनने लगते हैं, पोस्टमार्टम ब्लिस्टर्स जिसको कहते हैं, ठीक है। तो वो ब्लिस्टर्स मतलब रहता है कि जब आपकी बॉडी में लिक्विफाई होती है तो उसमें जो गैसेस रिलीज़ होती हैं, तो गैसेस रिलीज़ होने के लिए वो अलग अलग ब्लिस्टर्स के फॉर्म में रिलीज़ होती है, ठीक है। तो उसकी वजह से जब गैस जो रहती है जिस पॉइंट से रिलीज़ होती है तो वहाँ पर एक तरह का ब्लिस्टर वाला, ब्लिस्टरेशन वाला काम कर देती है, ब्लिस्टरिंग होने लगती है, तो वो चीज़ आपकी ब्लिस्टर्स कहलाती है और ब्लिस्टर्स को हम वेसिकेशन भी कहते हैं, ठीक है। Next, red line of demarcation. Demarcation का मतलब है एक आउटलाइन कह सकते हैं, मतलब कि किस कौन कौन से आ, मतलब जगह तक आपका जो भी पॉइजन था, जो भी आपका एसिड था वो कांटेक्ट में आया है, तो वो कम्प्लीटली एक रेड लाइन मार्क बन जाता है कि हाँ इस इस लाइन तक आपका जो भी पॉइजन था वो कांटेक्ट में आया था, ठीक है। सो ये बेसिकली आफ्टर इफ़ेक्ट्स होते हैं जिसके बेसिस पर आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो भी आपका केस आया है आपके सामने तो वहाँ पर आपका एसिड अटैक वाला केस है या नहीं है, ठीक है। सो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं। यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि बेसिकली जिस भी इंडिविजुअल के ऊपर एसिड अटैक होता है तो उसमें लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स क्या देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर कॉर्नियल डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। कॉर्नियल डिस्ट्रक्शन मतलब कि जो आपके आइज़ का सबसे आउटर पार्ट होता है वो कॉर्निया होता है, एक तरह से आपकी आई को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है कॉर्निया। तो यहाँ पर जो कॉर्निया होती है आपकी आई की वो डिस्ट्रक्शन हो जाता है, उसका डिस्ट्रॉय हो जाता है। ब्लाइंडनेस भी देखने को मिलती है, सीवियर पेन तो आपको मतलब ऑन the spot जिस टाइम पर एसिड अटैक हुआ होता है उस टाइम पर बहुत ज़्यादा पेन आपको दे होता है, बाद में भी होता है। नेक्स्ट है कोरोजन ऑफ टिश्यूज़, जो टिश्यूज़ होते हैं उनका कोरोजन होने लगता है। परमानेंट स्कार भी आपको कई बार बॉडी पर, ज़्यादातर परमानेंट स्कार्स आपकी पूरी बॉडी पर बन जाते हैं जहाँ जहाँ पर भी वो पॉइजन कॉन्टैक्ट में आया होता है। नेक्स्ट, स्कल जो होता है वो पार्टली डिस्ट्रॉय हो जाता है और डिफॉर्म हो जाता है, और हेयर जो होते हैं जिस भी सरफेस पर आता है एसिड का कॉन्टैक्ट वो वहाँ के हेयर आपके कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है। ईयर कार्टिलेज जो होता है वो यूजुअली पार्टली या फिर टोटली डिस्ट्रॉय हो जाता है जितना भी आपका पॉइजन जो होता है वो कॉन्टैक्ट में आया होता है। कई बार डिफनेस भी देखने को मिलती है एंड जो आईलिड्स होते हैं वो भी बर्न हो जाते हैं और डिफॉर्म हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ ही आपकी जो बेसिक बेसिक चीज़ें थी जो कि लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं वो लिखे हैं। उसके अलावा और बहुत सारे ऐसे डैमेजेस होते हैं जिस भी सरफेस पर, जिस भी बॉडी सरफेस पर एसिड कॉन्टैक्ट में आता है उस चीज़ को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। जैसे कि आपकी नोज़ है, आपकी आईज़ हैं, आपका माउथ होता है, तो ये सारी चीज़ों को बहुत ही ब्रूटली डैमेज करता है ये आपका एसिड अटैक में आपके ये सारे के सारे आपके लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। सो ये हो गया। अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि अगर किसी के साथ ऐसा हुआ है तो उसका ट्रीटमेंट आपको कैसे करना चाहिए। बेसिकली ये आपके नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये आपको पता होना चाहिए। बाई चांस अगर आपके सामने किसी के साथ ऐसा कुछ हो जाए, पहले तो आपको रोकने की कोशिश करनी चाहिए, बट फिर भी अगर हो जाता है तो आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर it includes immediate washing with water and a soap or dilute solution of sodium or potassium bicarbonate till pain persist or acid if washed off। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जहाँ पर भी कांटेक्ट में आया होता है एसिड, तो उस बॉडी सरफेस को कम्प्लीटली वॉश करना चाहिए वाटर से या फिर सोप से या फिर डाइल्यूट सॉल्यूशन होना चाहिए सोडियम या पोटेशियम बाइकार्बोनेट का। जब तक कि जो एसिड है वो कम्प्लीटली वॉश ऑफ नहीं हो जाता तब तक आपको उससे वॉश करते रहना चाहिए। इसके बाद में आपको मैग्नीशियम ऑक्साइड या फिर कार्बोनेट का थिक पेस्ट उस सरफेस पर अप्लाई करना चाहिए। और उसके बाद में जब इतना सब आपने कर लिया तो उसके कुछ टाइम के बाद में जो बॉडी सरफेस होती है तो वहाँ पर आपको एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट लगाने चाहिए। और बाकी रिक्वायरमेंट होती है तो वहाँ पर आपका जो बैंडेज वगैरह होता है तो वो भी आपको प्रॉपर करना चाहिए, जो आपकी ट्रेसिंग होती है तो वो चीज़, ठीक है। Then oral antibiotics should be given to prevent infection. Infection को रोकने के लिए आपको कुछ ओरल एंटीबायोटिक्स देनी चाहिए। समटाइम्स स्किन ग्राफ्टिंग की ज़रूरत होती है, स्किन को रिप्लेस करने की रिक्वायरमेंट होती है, तो वहाँ पर जो डैमेज्ड वॉशिंग इंजरीज होती हैं with water skin and a soap और डाइल्यूट सॉल्यूशन ऑफ सोडियम और पोटेशियम बाइकार्बोनेट, इस तरह की सरफेस जहाँ पर होती है तो वहाँ पर मतलब बेसिकली जहाँ पर पॉइजन जो रहता है, जो एसिड होता है वो कांटेक्ट में आया होता है, तो उस जगह पर जो स्किन रहती है तो उसको रिप्लेस करने की रिक्वायरमेंट होती है, तो उसको हम बोलते हैं स्किन ग्राफ्टिंग, ठीक है। और अगर एसिड अटैक वाले केसेस में आइज़ का इन्वॉल्वमेंट है तो सबसे पहले आइज़ को वाटर से वॉश कर लेना चाहिए। उसके बाद में by irrigation with one percent of solution of sodium bicarbonate, sodium bicarbonate of one percent solution वो आपको uh, उससे भी आपको वॉश करना चाहिए। उसके बाद में इतना आपने कर लिया तो उसमें few drops of olive oil वो अपनी आइज़ में आपको डालनी चाहिए। और यहाँ पर आपको आई ड्रॉप्स जो एंटीबायोटिक्स एंड स्टेरॉइड्स कंटेनिंग होते हैं वो आपके लिए हेल्पफुल हो जाते हैं, वो थोड़ा सा आपको पेन में रिलीफ देते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली कुछ ट्रीटमेंट था आपके लिए याद रखेंगे। मतलब इसको नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ यहाँ से क्वेश्चन बन भी सकता है, नहीं भी बन सकता है। तो यहाँ पर जितने भी मैंने आपको केमिकल्स वगैरह के नाम बताए हैं तो इनको बस थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, बाकी ऐसा जिसमें उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और अब हम मूव कर जाते हैं जो यहाँ का सबसे इंपॉर्टेंट है। बस उससे पहले हम कुछ केसेस यहाँ पर हैं, जैसे कि आपका प्रीति राठी केस है, लक्ष्मी केस है, और रविंद्रा सिंह केस है, हसीना हसैन केस है। तो ये आपके कुछ केसेस हैं जो आपके कुछ फेमस केसेस थे जहाँ पर बहुत सारे चीज़ें थी इन्वॉल्व थी इन केसेस में, और इन सारे केसेस की वजह से काफ़ी सारे लॉज भी बने थे। हमारे इंडिया में पहले स्पेशली एसिड अटैक के लिए कोई भी लॉ नहीं था, बट इस केस के बाद में यहाँ पर आपके जो एसिड अटैक के लिए केसेस हैं तो आपके लॉज उसके लिए भी बने हुए थे, ठीक है। तो ये आपके कुछ केसेस हैं, बाकी इसमें इतना कुछ है नहीं पढ़ने को। और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं केसेस के बारे में, आपके जो लॉज बने हुए हैं उनके बारे में, ठीक है। तो लीगल कंसिडरेशंस क्या है, टू थाउजेंड थर्टीन से पहले स्पेशली एसिड अटैक के लिए कोई भी आपके सेक्शंस, कोई भी लॉज नहीं बने हुए थे। टू थाउजेंड थर्टीन के बाद में कुछ आपकी केस सेक्शंस बने हुए थे। तो यहाँ पर टू थाउजेंड थर्टीन से पहले अगर ऐसा कुछ केस होता था तो उस कंडीशन में कौन से लॉज एप्लीकेबल थे, तो यहाँ पर आपके ये कुछ सेक्शंस हैं I P C के three twenty, three twenty two, three twenty five, three twenty six and three hundred seven. ये सारे कुछ आपके I P C के सेक्शंस हैं जो कि आपके टू थाउजेंड थर्टीन से पहले एप्लीकेबल होते थे। तो सेक्शन थ्री ट्वेंटी में जो है आपका ग्रीवियस हर्ट के बारे में एक्सप्लेन किया गया है। सो, यहाँ पर आपकी जो ग्रीवियस हर्ट होता है उसकी कंप्लीट डेफिनेशन लिखी हुई है जो कि आपके I P C में एक्सप्लेन करी गई है, तो वो आप इसको यहाँ से आराम से पढ़ सकते हैं। आपके मास्टर्स में या बैचलर्स में होंगे तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। बाकी अगर आप नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उस कंडीशन में बस आपको इतना पता होना चाहिए ग्रीवियस हर्ट को I P C के सेक्शन थ्री ट्वेंटी में एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सेक्शन थ्री ट्वेंटी टू, यहाँ पर बताया गया है वॉलेंट्री कॉजिंग ग्रीवियस हर्ट। अगर कोई इंडिविजुअल अपनी इच्छा से किसी को ग्रीवियस हर्ट कॉज करता है तो वो आपका सेक्शन थ्री ट्वेंटी टू में बताया गया है। सेक्शन थ्री ट्वेंटी फाइव में ये जो आपकी वॉलेंट्री कॉजिंग ग्रीवियस हर्ट होते हैं इसकी पनिशमेंट के बारे में बताया गया है। और पनिशमेंट ये है कि यहाँ पर आपका आ, कुछ टाइम ड्यूरेशन का इम्प्रिजनमेंट होता है जो कि आपका सेवन इयर्स तक एक्सटेंड हो सकता है, और यहाँ पर आपको कुछ फ़ाइन भी एप्लीकेबल हो सकता है। बस इतनी छोटी सी यहाँ पर पनिशमेंट थी। नेक्स्ट है सेक्शन थ्री ट्वेंटी सिक्स में क्या है, voluntary causing grievous hurt by dangerous weapons. अगर किसी डेंजरस वेपन्स या फिर किसी और चीज़ से कुछ इस तरह का ग्रीवियस हर्ट कॉज किया जाता है तो वो आपका सेक्शन थ्री ट्वेंटी सिक्स में बताया गया है। और यहाँ पर जो पनिशमेंट मिलती है वो इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ होता है, और with imprisonment of either description for a term which may be extend to ten years and shall also be liable to fine, ठीक है।
लास्ट है आपका section three hundred seven attempt to murder. अगर किसी की डेथ हो जाती है तो उस कंडीशन में कोई अगर किसी का मर्डर करता है तो उस कंडीशन में आपका सेक्शन थ्री ज़ीरो सेवन लगता है और यहाँ पर जो पनिशमेंट मिलती है वो आपकी इम्प्रिजनमेंट मिलता है फॉर अ टर्म, या मतलब उन्हें कोई टाइम ड्यूरेशन होती है जितना उनको इम्प्रिजनमेंट मिलता है और साथ में ये आपका टेन ईयर्स तक का एक्सटेंड भी हो सकता है और यहाँ पर आपको कुछ फ़ाइन भी एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ पर ये आपके कुछ सेक्शंस थे जो कि टू थाउजेंड थर्टीन से पहले आपके एसिड अटैक के केसेस में एप्लीकेबल होते थे। वो डिपेंड करता था कि कितना सीरियस क्राइम हुआ है, कितना ज़्यादा डैमेज कॉज हुआ है जो भी विक्टिम है उसको, तो उस पर डिपेंड करता था। बट यहाँ पर उतनी प्रॉपर वो पनिशमेंट नहीं मिल पाती थी, इसी वजह से इसके लिए सेपरेटली यहाँ पर कुछ लॉज को बनाया गया है, ठीक है। सो यहाँ पर टू थाउजेंड थर्टीन तक तो ये था और यहाँ पर उसके बाद में कुछ अमेंडमेंट्स करे गए थे क्रिमिनल लॉ एक्ट में। तो वहाँ पर आपके एक तो सेक्शन थ्री ट्वेंटी सिक्स ए है और सेकेंड है आपका थ्री ट्वेंटी सिक्स बी। ये दोनों सेक्शंस आपके I P C के हैं। और सेक्शन थ्री ट्वेंटी सिक्स ए की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है voluntary causing grievous hurt by dangerous weapons और मीन्स। तो यहाँ पर बोला गया है whoever causes permanent partial damage और deformity to or burns or maims or disfigures or disables any part or parts of the body of a person or causes grievous hurt by throwing acid or by administering acid on to that person or by using any other means with the intention of causing or with the knowledge that he is likely to cause such injury or hurt shall be punished with imprisonment of either description for a term which shall not be less than ten years but may be extended to imprisonment for life and with fine. तो यहाँ पर ये अगर कुछ इस तरह का एसिड अटैक वाला केस होता है तो उस कंडीशन में दस साल से कम की सज़ा तो नहीं ही मिलनी है और साथ में ये आपका इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ तक एक्सटेंड हो सकता है और यहाँ पर कुछ आपको फ़ाइन भी देना पड़ता है। Provided that such fine shall be just reasonable to meet the medical expenses of the treatment of the victim, provided further that any fine imposed under this section shall be paid to the victim. तो यहाँ पर जितना भी आपको फ़ाइन देना होता है वो एक तरह से आपका आपको मेडिकल एक्सपेंस देना होता है जिस भी विक्टिम के साथ में आपने क्राइम किया हुआ होता है, और वो जो भी आप फ़ाइन देंगे वो डायरेक्टली आपको विक्टिम को ही देना होता है, ठीक है। तो ये आपका सेक्शन थ्री ट्वेंटी सिक्स ए में बताया गया है, यहाँ पर ए मिसिंग है, ये section three twenty six A है, ठीक है। और अभी हम आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट आपका जो है वो है आपका section three twenty six B, punishment for attempted acid attacks. अगर कोई एसिड अटैक करने का अटेम्प्ट करता है तो उस कंडीशन में क्या पनिशमेंट होगी, वो आपका section three twenty six B में बताया गया है।
तो यहाँ पर बोला गया है whoever throws or attempts to throw acid on any person or attempts to administer acid to any person or attempts to use of any other means with the intention of causing permanent or partial damage or deformity or burns or maiming or disfigurement or disability or grievous hurt to that person shall be punished with the imprisonment of either description for a term which shall not be less than five years but it may extend to seven years and shall be liable to fine. तो यहाँ पर आपका इम्प्रिजनमेंट मिलेगा, फाइव ईयर्स से कम का तो नहीं ही मिलना है, और ये आपका सेवन ईयर्स तक एक्सटेंड हो सकता है और यहाँ पर आपको फ़ाइन भी देना होता है। अगर सिर्फ आप एसिड अटैक करने का अटेम्प्ट करते हैं तो उस कंडीशन में आपकी ये पनिशमेंट होती है जो कि section three twenty six B में बताया गया है। अगर आप एसिड अटैक करते हैं किसी इंडिविजुअल पर, उसको डैमेज कॉज करते हैं, तो उस कंडीशन में section three twenty six A लगता है और वहाँ पे दस साल की मिनिमम आपकी पनिशमेंट रहती है और वो आपकी एक्सटेंड कर सकते हैं इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ तक, ठीक है। और साथ में आपको जो फाइन देना होता है मेडिकल एक्सपेंसेस का वो। तो ये आपके दो सेक्शंस हैं जो कि जो कि आपके बेसिकली एसिड अटैक के लिए स्पेशली बनाए गए हैं। सो I hope यहाँ तक आपको VITRIOLAGE जो होता है, जो एसिड अटैक होता है, एसिड थ्रोइंग के केसेस होते हैं, ये आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यहाँ पर हमने बहुत सारे सेक्शंस को पढ़ा है, ये सारे सेक्शंस आपके नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो ये सारे के सारे सेक्शंस को बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। और बेसिकली जो VITRIOLAGE होता है ये क्या होता है ये तो आपको अभी तक समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। सो I hope यहाँ तक आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, बट फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। यहाँ पर हमारी वेबसाइट है जहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा कंटेंट मिलेगा स्टडी purpose से, स्टडी मटेरियल है आपका, यहाँ पर MCQ's हैं, क्विजेज हैं, वीडियोस की लिंक भी वहाँ पर अवेलेबल है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो यहाँ पर जाइएगा आपको बहुत हेल्प मिलेगी। एंड हमारे TELEGRAM CHANNEL, Facebook page को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। और हाँ, जो हमारा BLOGGER जो वेबसाइट है यहाँ पर आपको अगर जितने भी मैं पोस्ट अपलोड करती हूँ तो उसके प्रॉपर नोटिफिकेशन चाहिए है तो उसके लिए आप उसको सब्सक्राइब कर लेंगे। आपके जब वेबसाइट के बिल्कुल लास्ट में जाएंगे तो वहाँ पर ईमेल सब्सक्रिप्शन होगा, तो वहाँ पर जाकर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो जैसे ही कोई भी नई पोस्ट मैं अपलोड करूँगी तो वहाँ पर आपको तुरंत से आपको मेल पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है और ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.